हाय फ्रेंड, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ ठीक ठाक ही होंगे। आज का टॉपिक है जो वो है गर्मियों में बर्ड को कौन सा वेजिटेबल और फ्रूट्स दे और गर्मियों में कैसे ख्याल रख सकते हैं आप लोग अपनी बर्ड की। तो इस गर्मियों में बर्ड के खास खाना रखना है, ख्याल रखना है। समर के टाइम पर ग्रीन वेजिटेबल ज़्यादा देना होगा, क्योंकि इस टाइम पर बर्ड ज़्यादा पर दाना कम खाती है। आप जो वेजिटेबल में वो जो पालंग की साग होती है और कलमी और खसला मिलता है, वो दे सकता है। कुंदरी, कुमड़ो, पाका पेपे, तरबूज, मैंगो, सफ़ेदा दे सकते हो। मतलब समर के टाइम पर जो वेजिटेबल फ्रूट्स मिलता है वो भी आप दे सकते हो अपने बर्ड को। और इस टाइम पर बर्ड के ब्रीडिंग ना ले तो अच्छे होंगे, क्योंकि समर का टाइम पर गर्मी ज़्यादा होती है तो बर्ड का सडनली डेथ भी हो सकता है। और केज को बट वो सब फ्रूट दे सकते हैं आप, लेकिन उसका सीड उसमें नहीं रहना चाहिए, क्योंकि फ्रूट का जो सीड में टॉक्सिक रहता है वो बर्ड को बीमार कर सकता है और बर्ड की डेथ भी हो सकता है। और पानी हर दिन चेंज करता रहना है, गंदे पानी नहीं रखना है केज में।
और फ्रेश पानी देना होगा हर दिन, और मुमकिन हो सके तो दिन में दो बार, और एक बड़ा बर्तन में पानी देना उसके नहाने के लिए। और इस टाइम पर ब्रीडिंग ना ले तो अच्छे ही रहेगा, क्योंकि समर का टाइम पर गर्मी ज़्यादा होती है तो बर्ड का सडनली डेथ भी हो सकता है, क्योंकि बर्ड जब अंडे पे बैठती है तो गर्मी के कारण उसका हार्ट फेलियर हो जाता है। और केज को ऐसी जगह पर रखना जहाँ पर एयर की वेंटिलेशन अच्छी हो। और पानी पर ओ आर एस हर दिन ज़रूर देना। ऐसी करती है आप लोग तो समर में आपका बर्ड हेल्दी रहेगा। और एक बात, हफ्ते में एक दिन और दो दिन तुलसी के पत्ता ज़रूर देना, वो बर्ड के डीवॉर्मिंग में हेल्प करता है। और जो बर्ड की जो बदहजमी और खाने की खाने की चाहत और नहीं होता है ना, वो सब ठीक कर देता है तुलसी के पत्ते। ये सब वेजिटेबल और फ्रूट दे सकते हैं आप, देख लीजिए। ये सफ़ेदा है, ये उच्छे, भिंडी, गाजर, कुंदरी, खसला और कलमी, मैंगो और तरबूज, पेपे और तुलसी की पत्ते ज़रूर देना। ये जो तुलसी की पत्ती होता है इसको ज़रूर देना हर दिन, नहीं हफ्ते में दो या तीन बार।